नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी सीमा सड़क संगठन से आप सभी के लिए रिक्रूटमेंट आई हुई थी, उसके एप्लीकेशन फॉर्म fill up process के बारे में कि आप सभी को उसका एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है। इसके लिए आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे, आप भारत के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप BRO के लिए यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर केवल मेल कैंडिडेट ही इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, फीमेल कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल नहीं है। आप इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट है हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप से निकलवा पाएंगे। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, या आप वहां पर जाकर डायरेक्ट सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पर offline form, जो आपको चैनल का नाम दिख रहा है वही हमारे टेलीग्राम ग्रुप का नेम है। आप वहां से इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके अप्लाई कर पाएंगे। अब चलिए जान लेते हैं कि आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना एक पासपोर्ट साइज फोटो लगाना है। उस पासपोर्ट साइज फोटो पर आपको अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। सिग्नेचर आपको कुछ इस प्रकार से करने हैं कि आपके आधे सिग्नेचर फोटोग्राफ के ऊपर और आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ के बाहर होने चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आपको अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद आपको जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हो, मल्टी स्किल्ड वर्कर मैसून के लिए या नर्सिंग असिस्टेंट के लिए, उस पोस्ट का आपको यहाँ पर नेम लिखना होगा। आपको यहाँ पर कंट्रोल नंबर आपको यहाँ पर कुछ नहीं लिखना है, ये आपका ऑफिस यूज के लिए है। इसके बाद एडवर्टाइजमेंट आपको यहाँ पर सीरियल नंबर लिखना होगा। सीरियल नंबर यदि आप अप्लाई करने वाले हो यहाँ पर मैसून की पोस्ट के लिए तो आपको यहाँ पर एक लिखना है। यदि आप अप्लाई कर रहे हो नर्सिंग असिस्टेंट की पोस्ट के लिए तो आपको यहाँ पर दो मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर रिक्रूटमेंट सेंटर के बारे में बता दिया गया है, GREF centre Pune में आपका यहाँ पर जो एग्जाम है वो कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर कैटेगरी मेंशन करनी होगी, जिस कैटेगरी से आप अपने फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो। You are मतलब होता है general, E W S, S C, S T, O B C, S M, G R E F ward, army ward, C P L, P W D यदि आप कैंडिडेट हो तो उसके हिसाब से आपको वहाँ पर टिक का चिन्ह लगा देना होगा, या उस कैटेगरी का ही आपको यहाँ पर मेंशन कर देना होगा नेम, या आप वहाँ पर टिक मार्क का चिन्ह भी लगा सकते हो। दोनों आप कैसे भी कर सकते हो। इसके बाद वेटेज मार्क में यदि आप अप्लाई करने वाले हो यहाँ पर मैसून की पोस्ट के लिए तो आपको यहाँ पर अपने दसवीं के अंक आपको यहाँ पर लिख देने होंगे। यदि आपको यहाँ पर देखिए क्लेम चाहिए तो आपको यहाँ पर मेंशन करना, वरना आपको यहाँ पर कुछ भी आपको यहाँ पर मेंशन नहीं करना। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर टोटल परसेंटेज आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी होगी। जो परसेंटेज आपने दसवीं की यहाँ पर मेंशन किया वही आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। यदि आप अप्लाई कर रहे हो नर्सिंग असिस्टेंट की पोस्ट के लिए तो आपको यहाँ पर अपनी बारहवीं की आपको जो भी परसेंटेज है वो परसेंटेज मेंशन करेंगे, वही परसेंटेज आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी होगी बारहवीं की। इसके अलावा यदि आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो आपको यहाँ पर नाम दिए हुए हैं, यदि इस कम्युनिटी से आप बिलोंग करते हो तो आपको यस कर देना, वरना नो कर देना होगा। उस पर आपको टिक का चिन्ह लगा देना, वरना आपको यहाँ पर नो कर देना होगा। इसके बाद यदि आप EWS category से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पर यस करना, वरना आपको नो करना होगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर नेम लिखना, आपको अपना जो नेम लिखना होगा कैपिटल लेटर में आपको अपने यहाँ पर नेम मेंशन करना होगा। आपको यहाँ पर अपना फादर नेम मेंशन कर देना है।
आपको कंप्लीट जानकारी यहाँ पर कैपिटल लेटर में फिलअप करते हुए चलना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर मार्कशीट में, वो आपकी दसवीं की मार्कशीट में उसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपको अपने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ मेंशन करनी होगी। सबसे पहले दिन में, फिर मंथ में, फिर ईयर में आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर जो एड्रेस है आपको एड्रेस मेंशन करना होगा। सबसे पहले आपको विलेज एड्रेस, उसके बाद पोस्ट ऑफिस का एड्रेस क्या है, डिस्ट्रिक्ट का एड्रेस क्या है, स्टेट क्या है, आपको अपने यहाँ पर पिन कोड मेंशन करना होगा। परमानेंट एड्रेस का अर्थ होता है जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है वो आपको मेंशन करना होगा। यदि आप सिटी से बिलोंग करते हो तो सबसे पहले आपको सिटी लिखने के बाद हाउस नंबर और सिटी का नेम आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद आपको प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। यदि आपके परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आपको सेम ही मेंशन कर देने होंगे। प्रेजेंट एड्रेस का मतलब होता है यदि आप बाहर रहते हो कहीं विद फैमिली और वहीं पर अपना एडमिट कार्ड मंगाना चाहते हो, यदि आप अकेले भी रहते हो तो आप उस एड्रेस को यहाँ पर मेंशन करेंगे। यदि आप कहीं अपने परमानेंट एड्रेस से अलग अपना एडमिट कार्ड मंगाना चाहते हो तो उस एड्रेस को वहाँ पर मेंशन करेंगे और अपना यहाँ पर कंप्लीट जानकारी दे देंगे। इसके बाद आपको अपना यहाँ पर देखिए, आपको अपने यहाँ पर तेरह नंबर ऑप्शन पर हम आ जाते हैं। इस तेरह नंबर ऑप्शन में आपको एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बताया गया है। देखिए जैसा कि आप सभी जानते हो यहाँ पर यदि आप जनरल ओबीसी कैंडिडेट हो तो आपके यहाँ पर पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है। देखिए एप्लीकेशन फ़ी का पेमेंट कैसे करना, आप आसानी से यहाँ पर ऑनलाइन ही अपनी एप्लीकेशन फ़ी का पेमेंट कर पाएंगे। आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर आप आसानी से क्लिक करके यहाँ पर अपने debit card, credit card, net banking कैसे भी आप अपनी एप्लीकेशन फ़ी का पेमेंट कर पाएंगे। किस नेम ऑफ बैंक आप किस बैंक से आपने किया है। इसके बाद आपको ऑनलाइन पेमेंट रेफरेंस नंबर आपको मिल जाएगा, ट्रांजैक्शन डेट यानी आपने जिस डेट को अपनी एप्लीकेशन फ़ी का पेमेंट किया, कितने अमाउंट का किया, पचास रुपये का किया, वो आप यहाँ पर मेंशन कर पाएंगे। आपको जो ऑनलाइन पेमेंट रेफरेंस नंबर है, जैसे आप अपनी एप्लीकेशन फ़ी का पेमेंट करेंगे वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए यदि आप S C S T candidate हो तो आपके लिए तेरह नंबर का ऑप्शन है जो कोई कंपलसरी नहीं है, आपको यहाँ पर खाली छोड़ देना होगा। चौदह नंबर ऑप्शन से भी आपको कोई मतलब नहीं है, ये भी आपको खाली छोड़ देना होगा। इसके बाद चलते हैं आपको पंद्रह नंबर ऑप्शन में, यदि आप एक्स सर्विसमैन के बेटे हो तो आपको यहाँ पर यस करना वरना नो करना होगा। इसके बाद यदि आप जी आर ई एफ से रिटायर हो या आप यदि आपके पिताजी आपका कोई पुत्र आपका जी आर ई एफ में काम कर रहा है तो यस करना होगा, वरना कोई नो करना होगा। यदि आपका कोई भाई या आप या आपका कोई भाई यदि आर्मी या जी आर ई एफ में काम कर रहा है तो यस करना होगा, वरना नो करना होगा। यदि आपके पास N C C B certificate है तो यस करें, वरना नो करें। एन सी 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 सर्टिफिकेट है तो यस करें, वरना नो करें। यदि आपके पास सी पी एल है तो यस करें, नो करें। जम्मू कश्मीर से आप बिलोंग करते हो तो यस करें, वरना नो करें। यदि आपके पास स्पोर्ट कोटा का सर्टिफिकेट है तो यस करना होगा, वरना आपको यहाँ पर नो कर देना होगा। इसके अलावा यदि आपके पास जिस स्टेट लेवल का आपके पास स्पोर्ट कोटा है वो आप मेंशन करेंगे, यदि आप पास है। यदि आप पास स्टेट लेवल का है तो आपको यहाँ पर एक लिखना होगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल का है तो दो लिखना होगा, यूनिवर्सिटी लेवल का है तो आपको यहाँ पर तीन लिखना होगा। यदि आपके पास स्पोर्ट कोटा नहीं है तो आपको इसको खाली ही छोड़ देना होगा। इसके बाद आएंगे सोलह नंबर ऑप्शन में। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी देनी होगी कि आपको यहाँ पर सबसे पहले रखना है टेंथ, इसके अलावा किस ईयर में पास की, किस बोर्ड से पास की, कौन सी, यदि आप देखिए जैसा कि आप सभी जानते हो दसवीं में कोई आपके पास एक पर्सनल सब्जेक्ट नहीं होते जिस प्रकार आपके पास बारहवीं में होती है, तो आपको यहाँ पर क्या लिखना होगा, आपको यहाँ पर लिख देना ऑल सब्जेक्ट। इसके बाद आपके टोटल मार्क कितने थे, आपने कितने मार्क ऑब्टेन किए, आपकी परसेंटेज कितनी थी, वो आप यहाँ पर मेंशन कर पाएंगे। यदि आप अप्लाई कर रहे हो यहाँ पर नर्सिंग असिस्टेंट की पोस्ट के लिए तो अपने यहाँ पर बारहवीं की क्वालिफिकेशन के बारे में आपको यहाँ पर जानकारी देनी होगी, सेम ही आपको जानकारी देनी है। इसके बाद जानेंगे कि आपको यहाँ पर टेक्निकल, आपको अपने यहाँ पर टेक्निकल क्वालिफिकेशन यानी I T I, यदि आप पास कोई अदर टेक्निकल क्वालिफिकेशन है तो उसके बारे में आप यहाँ पर जानकारी देंगे। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर उसका नेम लिखना, किस ईयर में पास की, किस बोर्ड यूनिवर्सिटी से की, कितने आपने मार्क ऑब्टेन किए, कितने टोटल मार्क थे, कितनी आपकी परसेंटेज थी, वो आप यहाँ पर मेंशन कर पाएंगे। यदि आप अप्लाई करें तो नर्सिंग असिस्टेंट के लिए तो आपको यहाँ पर टेक्निकल एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आपकी कोई कंपलसरी नहीं है। यदि आप मैसून की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके यहाँ पर कंपलसरी है। इसके बाद जानेंगे कि आपको यहाँ पर सत्रह नंबर ऑप्शन में यदि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, लाइट है तो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा, हैवी है तो आपको उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दे देनी होगी। यदि आपके पास नहीं है तो सत्रह नंबर ऑप्शन को भी आपको यहाँ पर रिक्त छोड़ देना होगा। इसके बाद जानेंगे कि आपको नेक्स्ट पृष्ठ को यहाँ पर कैसे फिलअप करना होगा। देखिए आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको एक्सपीरियंस के बारे में जानकारी देनी होगी। यदि आप बीआरओ के लेबर में काम कर चुके हो, यदि आपके पास सीपीएल का एक्सपीरियंस है तो उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी देनी होगी, वरना आपको ये भी आपको यहाँ पर खाली छोड़ देना होगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर डिक्लेरेशन फॉर्म में सबसे पहले आप जिस डेट को फॉर्म को अप्लाई करो उस डेट को मेंशन करेंगे, जिस स्थान से फॉर्म को अप्लाई करो अपने गाँव या शहर का नेम मेंशन करेंगे। आपको अपने यहाँ पर लेफ्ट हैंड का जो थंब है यहाँ पर देसी जुगाड़ द्वारा ही आप आसानी से यहाँ पर अपना देसी जुगाड़ द्वारा आप अपने यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड का थंब लगा देंगे। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद चलते हैं आपको नेक्स्ट पृष्ठ की तरफ। तो आपका यहाँ पर ये एडमिट कार्ड रहने वाला, आपको एडमिट कार्ड पर सबसे पहले एक पासपोर्ट साइज फोटो लगाना है, उस पर भी आपको इस प्रकार सिग्नेचर कर देने होंगे कि आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ पर और आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ के बाहर होने चाहिए। इसके बाद आपका नेम क्या है, फादर नेम क्या है, आपका हाउस नंबर आपको मालूम है तो आप मेंशन करेंगे, वरना नो कंपलसरी। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर विलेज लिखना है, आपको तहसील लिखना है, स्टेट लिखना है, पोस्ट ऑफिस लिखना है, डिस्ट्रिक्ट लिखना है, पिन कोड आपको यहाँ पर मेंशन कर देना होगा। इसके अलावा आपका कोई भी चीज़ आपके यहाँ पर कंपलसरी नहीं है, आपको सभी को आपको यहाँ पर रिक्त छोड़ देना होगा। ये आपको जब भी जो ऑप्शन यहाँ पर नीचे की तरफ दिख रहे हैं ये सब ऑफिस यूज के लिए हैं, तो आपको इनको नहीं यहाँ पर मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको सभी डॉक्यूमेंट अपने मैं आपको बताऊंगा कि आपको यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट फिल होने के बाद आपको क्या करना होगा। देखिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी करवानी होगी। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा मैं आपको यहाँ पर आपको अपने एनवेलप को कैसे फिलअप करना होगा। दो आपको एनवेलप परचेज कर लेने जो आपको अपने नियर बाई बुक से यानी पुस्तक भंडार से मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको जानेंगे कि छोटे वाले एनवेलप को कैसे फिलअप करना होगा। सबसे पहले आपको टू लिखना होगा, उसके बाद कॉमा लगाना होगा, उसके बाद नेम करके अपना नेम मेंशन करेंगे, सन ऑफ करके फादर नेम मेंशन करेंगे, आपका विलेज क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, पिन कोड आपको मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर दो मोबाइल नंबर मेंशन करने होंगे। आपको यहाँ पर डाक टिकट लगाना है, जो आपको पच्चीस रुपये का डाक टिकट लगाना होगा, जो आपको जो भी आपका नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस है, जब आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करने जाओगे तो आपको डाक टिकट वहाँ से परचेज कर लेना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर बड़े वाले एनवलप को फिलअप करना होगा, जिस पर आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। सबसे पहले आपको अपने यहाँ पर application for the post of, इसके बाद जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करो मैसून है नर्सिंग असिस्टेंट, उस पोस्ट का नेम आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद अपनी कैटेगरी मेंशन करेंगे। इसके बाद देखिए यदि आप अप्लाई करो यहाँ पर अपनी दसवीं की क्वालिफिकेशन से नहीं आप मैसून की पोस्ट के लिए, तो आपको यहाँ पर क्या लिखना होगा, आपको यहाँ पर लिखना होगा टेंथ परसेंटेज। इसके बाद आपको यहाँ या आपको लिखना होगा वेटेज मार्क। उसके बाद आपको यहाँ पर परसेंटेज कितनी थी, आप यहाँ पर परसेंटेज मेंशन करेंगे। यदि आप नर्सिंग असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको नर्सिंग असिस्टेंट की यहाँ पर सबसे पहले ट्वेल्थ अपनी परसेंटेज के बारे में आपको यहाँ पर जानकारी देनी होगी। यहाँ पर आपको लिखना है ट्वेल्थ, आपको यहाँ पर मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा आपको कैसे लिखना है। देखिए आपको यहाँ पर ट्वेल्थ इस प्रकार लिखना होगा। इसके बाद आपको परसेंटेज आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। यदि आप मैसून की पोस्ट के लिए अप्लाई करो तो आपको टेंथ कर देना है। इसके बाद आपकी परसेंटेज कितनी थी उस परसेंटेज को आपको सेम यहाँ पर इसी प्रकार आपको यहाँ पर मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको साइड में फ्रॉम लिखना है, उसके बाद कॉमा लगाना होगा। उसके बाद आपका नेम क्या है, सन ऑफ करके फादर नेम क्या है, आपका विलेज क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है। इसके पर इसके बाद आपको अपने यहाँ पर पिन कोड मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको टू में एड्रेस क्या लिखना है, ये आपको देखिए आई पर यहाँ पर दिए दिया गया है एड्रेस, इस एड्रेस को आपको यहाँ पर मेंशन करेंगे और आपको यहाँ पर पिन कोड मेंशन कर देना होगा। इसके बाद जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है कंप्लीट फिल हो चुका होगा। इसके बाद बताएंगे कि आपको यहाँ पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी करवा लेनी है। सबसे पहले आपको दसवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करवानी होगी, बारहवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी करवानी है। यदि आप मैसून की पोस्ट के लिए अप्लाई करो तो आपको नहीं करवानी होगी, अदर किसी पोस्ट के लिए अप्लाई करो तो आपको यहाँ पर करवानी होगी। जाति प्रमाण पत्र यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो नहीं करवानी है, अदर सभी कैंडिडेट को करवानी होगी। निवास प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी करवानी है, एक एनवलप रखना होगा जिस पर पच्चीस रुपये का डाक टिकट लगाना है। एक आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर रखना होगा यदि आपके पास है। यदि आप नर्सिंग असिस्टेंट के लिए अप्लाई करो तो आपका कंपलसरी है, और यदि आप मैसून की पोस्ट के लिए अप्लाई करो तो आपका आईटीआई कंपलसरी है। आपको आईटीआई सर्टिफिकेट की अपने यानी मार्कशीट की फोटोकॉपी करवा लेनी है, आधार कार्ड की फोटोकॉपी करवा लेनी है, सभी डॉक्यूमेंट को सेल्फ अटेस्टेड करना है। एंड जितने भी आपको डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी करवाई है उन सभी डॉक्यूमेंट पर आपको नीचे की तरफ आपको यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, सभी डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी करवा लेने के बाद आपको यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर इस प्रकार स्क्रॉल कर लेना होगा। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर बड़े वाले एनवलप में आपको रख देना है और बड़े वाले एनवलप में रखने के बाद जो भी आपका नियरेस्ट पोस्ट पोस्ट ऑफिस है उस पोस्ट ऑफिस में जाना होगा और एप्लीकेशन फॉर्म को रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट के द्वारा सेंड कर देना होगा।